हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rvnl या जिसे हम रेल विकास निगम लिमिटेड भी कहते हैं। और ये शेयर देखिए बहत्तर रुपये पर ट्रेड कर रहा है। दो दशमलव तिरसठ परसेंट की इसमें तेज़ी कल हमें देखने को मिली और इसका जो कारण है वो कारण हम जानने की कोशिश करेंगे। और अब देखिए ये शेयर बहुत तेज़ी से भागने वाला है। बजट से पहले जो भी इसे लेना चाहता है मैं कहूँगा कि ले ले। वैसे मैं कभी भी अपनी राय नहीं देता हूँ, लेकिन फिर भी इस पर कहूँगा कि हाँ इसे लिया जा सकता है, क्योंकि ये शेयर मुझे पता है कि बहुत अच्छा करने वाला है इन फ्यूचर। वैसे तो बहुत सी चीज़ें इसके बारे में आप जानते होंगे कि सिर्फ ये पंद्रह हज़ार करोड़ की ये कंपनी है, बहुत छोटी सी कंपनी, लेकिन पिछहत्तर हज़ार करोड़ के इसके पास कितने, पिछहत्तर हज़ार करोड़ के इसके पास ऑर्डर बुक पहले से ही है। साथ ही साथ देखिए बहत्तर का भी इसका करंट प्राइस है, हाई गया था चौरासी रुपये और लो उनतीस रुपये, बुक वैल्यू भी तैंतीस की है, ग्यारह का पी है, बहुत सस्ते पी पर मिल रहा है, डिविडेंड भी देता है, फेस वैल्यू दस की, उन्नीस का आर ओ ई और आर ओ सी है सोलह दशमलव आठ का। तो देखिए जो कल इसने इसने तेज़ी दिखाई है उस तेज़ी का मेन कारण जो है उसको हम देख लेते हैं। चलिए सीधे चलते हैं वहाँ पर जो एक इसका नोटिस आया है। तो देखिए अभी हम सीधे आ चुके हैं नोटिस पर और नोटिस आप देख सकते हैं रेल विकास निगम लिमिटेड ग्यारह जनवरी का ये नोटिस है। और इस नोटिस में आप देखें तो नीचे आएंगे, देखिए सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट में लिखा है कि इसको एक ऑर्डर प्राप्त हुआ है चेन्नई मेट्रो से और इसमें इसने नौ किलो सॉरी दस किलोमीटर लेंथ की एक पटरी बिछानी है, उसका कंस्ट्रक्शन इसको मिला है। और इसकी जो कॉस्ट रहने वाली है वो रहेगी एक हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़। तो बहुत बड़ा अमाउंट है ये, बहुत बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला है। और देखिए ये जो ऑर्डर मिला है ये मिला है एक हज़ार पैंसठ दिन के लिए, मतलब इसको ये तीन सालों में ये ऑर्डर पूरा करना है, मैक्सिमम तीन साल लगाने हैं, उससे पहले पहले ही ये इसको पूरा कर देगी। तो देखिए अब जो है कंपनी को मेट्रो कॉरपोरेशन से भी अब ऑर्डर मिलने लगे हैं, तो बहुत शानदार इसका फ्यूचर होने वाला है। और इन फ्यूचर देखिए बहुत ही शानदार ये रिटर्न देगा। इस जैसा कोई शेयर मिलने वाला बहुत ही मुश्किल है रेलवे सेक्टर में। रेलवे सेक्टर ने पहले भी अच्छे रिटर्न दिए हैं, लेकिन ये वाला जो है ये बहुत ही अच्छा है। और पहले ही कहना चाहूँगा कि ये सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, इन्वेस्ट करेंगे तो अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए चलते हैं फिर, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।